दबून ओफ वर्ड्स आज का नहीं चाप्रिल हमारा दबून ओफ वर्ड्स है तो यह स्टोडी बहुत ही जदा इंट्रेस्टिंग है तो लेट्स स्टाथ ​​ ​ एक चाप्र का सवाल है जहां पिर आपके साथ यह होना था वो चीज आपके साथ वह ने वाली थी बट वह पहले ही गलत तरीके से हो गए जैसे मैं एक एक्जांपल देती हूं कि एक आदमी कैंसर से मर रहा था बट उसका एक्सिडेंट कार एक्सिडेंट में वो माड़ा गया तो ब्लेसिंग इंडिस्क्यों के रियली मेनिंग गयी है Read this story by Umaraman about how a witty boy goes on to become famous because of a curse तो ये story की writer Umaraman है जिन्होंने एक बहुत मजाक या बहुत चलाक लड़के के बारे में लिखा जो सिर्फ और सिर्फ एक श्राप के कारण famous हो गया है तो ये story कुछ ज़्यादा ही interesting है जो मुझे लगी तो अब हम लोग start करते हैं Once upon a time in a village of Tenali lived a boy called Raman तो आपनों समझी के होंगे ये Tenali Rama का story है जो एक boy था जो एक विलेज मेरा था उनको इसमें प्यार से रमन बुलाया गया है Raman was very clever and good looking boy but he got on everyone's nerves He was always playing Franks or making fun of people. He was quite ignorant and would even mock the elders of the village यहां पर वो जो तिनाली रामन थे वो बहुत ज्यादा वो अच्छे देखते थे अच्छे देखने वाले लिके थे और बहुत ही ज्यादा चलाक थे उन्हें हर चीज का मजाग उना था इसकारण वो पूरे गाउं वाले उन्हें पसंद नहीं करते थे तो नहीं पे पिनाले रामा बहुत ही मजा किया था तो नाओ, एल्रेस वो टेक थेमसेल्फ और देर पोजिशन सीरियस्ली दो नाट लाइ तो बी मेड़ पन जैसा कि मैंने कहा कि उन्हें बिल्कुल मजा करना तो बिल्कुल पसंदी नहीं था पहले के लोग बहुत ही ज़्यादा सीरियस हुआ करते थे to their works and everything they decide that something had to be done about Raman they caught hold of Raman's mother and warned her that her son would come to a sticky end if she did not take him in hand तो गाओं वालों ने उनकी मा को पकड़ा और उन्हें धंकी दी कि अगर आपका बेटा नहीं सुद रहा तो उस वो बहुत ही बड़ी प्रॉबलम में फच जाएगा he could not go around making a mockery of everything they warned her that if he went on like that he would be sent away from village उनकी मा को कहा कि अब अगर तुमारे बेटा नहीं सुद रहा तो उसे गाओं से निकाल दिया जाएगा the poor woman did not know what to do Raman did not take anything seriously nor did he take an interest in any kind of occupation after months of gentle repairments and attempts and pursuing Raman to turn over a new life she got really fed up उनके ये सब काम से उनकी मामी बहुत ज़्यादा fed up हो गई थी उनको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करें तिनाले रामा कुछ भी seriously नहीं लेते थे नहीं उनका कोई occupation कोई काम धन्दा में मन लगता था तो इसके कारण she found a holy man who was teacher and sent Raman off to study with him maybe he will teach you something useful she said उनकी ममी को एक holy man पुजारी मिला जो teacher थे और वो बहुत अच्छा प्रहाते थे वो सोची कि रामन को उनके पास बेजना चाहिए कि वो कुछ सीख है वो कहती है कि तुम बापस मत आना don't come back till you have learned enough to earn your living उन्हें कहती है कि तुम बापस मत आना जब तक तुम अपने life के लिए कुछ कमाना ना सीजा कि तुमें क्या करना है तुम ये ना जान जाओ so Raman went off to study now Raman was actually quite good at his lessons when his mind was occupied he even forgot to play franks his teachers was very pleased with him उनका ये सब पाट पूजा में इतना मन लगा कि वो भूल भी जाते थे कि हाँ वो frank करते थे मतलब वो frank ही करना भूजा देते और इस चीज को देखकर उनके टीचर उनसे बहुत खुशते finally one day the teacher told Raman well I have taught you all I can now you must go out into the world and seek your fortune मतलब वो अब तो वो उनके टीचर का है कि चलो मैंने तो तुम्हें सब कुछ सिखा दिया अब तुम्हें बाहर की दुनिया में जा और देखो कि तुम क्या कर सकते हो तुम्हारा चांस लग fortune का यहां मतलब वहा चांस तो everything is to be done what he can do but said Raman I still do not know what can I do for living how will I face my mother? जैसा कि उनकी ममी ने कहा था कि जब तक तुम कमाना ना सिख जो तब तक बापस लोट कर मत आना तो अब वो तो टीचर को कहते कि अभी तक मैंने यतना सब तो सीख लिया पर मैंने यह नहीं सीखा कि मैं अपने लाइफ कमाऊंगा कैसी या करूंगा क्या तो इस टीचर देन टॉट हिम अ मंत्र और टोल्ड हिम तो रिकाइट इट अट अ नियर्बाइ टेंपल देर थ्री मिलियन ताइम तो उनके टीचर ने कहा कि ठीक है मैं तुम्हें एक मंत्र सिखाता हूँ और उसको तुम जाप करना एक मंदीर के सामने थ्री मिलियन टाइम सोच सकते हो थ्री मिलियन टाइम कितना होता है हम लोग लिए तो इंपॉसिबल है यह तो पुझारी कहते हैं उनके टीचर कहते हैं कि तुम अगर यह बहुत सिंसरी तुम बहुत अच्छे से करोगे तो तुम्हारे सामने एक भगवान गौड प्रकट होंगी और वो उनके से थाउजन हेट्स होंगे और वो तुमको एक वर्दान देंगी जिसमें तुम अपने उक्यूपेशन तुम क्या चुस कर सकते हो उनसे पूच सकते हो मांग सकते हो बून का यहां मतलब होगे अधिंग डैंट हेल्फुल और बेनेफेशियर बून मतलब वर्दान ही होता है As for a guidance, she will tell you about the occupation that you take up in life So the next day, Ramad got up early, bathed in the river and wore new clothes Then he went home and brought a plate of offerings with a coconut, some bananas, bitter leaves and nuts, joe sticks, a string of स्वेट स्मेलिंग जैसमिन एन लम्प औफ फ्रेगनें कैमफर कैमफर मतलब कपूर होता है विटल शेप लीव निया साय पान का पत्ता हो सकता है या फिर जो हम पूजा में पत्ता यूज करते हैं यह हाट शेप का लिव से तो वह अपने सारे पूजा की सामगरी रेडिकरते तो फिर वो जाब करने के लिए मंदीन में चले जाते हैं वो मूर्ती के सामने जाके अच्छे से सिंसेरली जितना वो कर सकते थे उतनी अच्छे तरीके से उन्होंने मंत्र जाक करना सुरू किया वो इतना अंदर मंत्र करने में खूँ गया थे कि उन्होंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया कि शाम हो गई है और पुजारी मंदिर का ताला बंद करके अपनी घर चला गया है When Raman had chanted the mantra three million times the goddess revealed herself to him in her all glory तो जब वो three million times Raman का complete हो गया तो God उनके सामने प्रकट हुई और with all glory मतलब होता है ना कि सारे दुआ हुआ के साथ प्रकट होना Raman looked at her in awe but was quite unafraid He was amazed totally amazed and quite unafraid उन्हें डर नहीं लगता था कि हां ये God है या कुछ भी He moved his head from side to side as he tried to take in her all thousand hands Actually he was shocked what he has seen The goddess seemed quite pleased to see a mortal who was so bold and a friend Mortis का मतलब होता है a person who can die or who can burn जैसे एक आदमी human being कैसे मरते तो जल सकता है उस type का Suddenly a thought struck Raman and he burst into laughter अच्छानक से उन्होंने कुछ सोचा और पूरा हसने लगे कि अवे और इतने जोड-जोड से हसने लगे कि उनके आँखों से आसू आने लगा उन्हें एक support period, temple pillar की support लिने पड़े सोचों उनकी माइन में क्या आया कि वो इतना हसके तो चली जानते हैं कि माइन में ऐसा क्या आया नाम करता है। और अलुए आकर ईजोगा अच्छा आया है। उनकी क्याते में पड़ें वो इस लिए नहीं है कि यह शोक के एक मोटण कैसे शकता है। तो वो गुषा के बोती है। यह नहीं हैं TRUMP तुम छोटे इंसान, तुम मुझ पर हासर हो, ऐसा क्या तुम्हारे मेर में आ गया? And Raman was not controlled himself as finally entered these words between gusts of laughter. I was just wondering, he gaps, what do you then, you have a cold? उन्होंने एक सवाल पूछा कि अगर आपको cold हो जाए, cold कफो तो आप क्या करती है? इस स्टोरी में आंगे तो बस यही है. पहले उसके मन में यही था कि एक अगर human beings का runny nose अगर cold हो जाए, तो कितना difficult होता है, we all know ही कितना difficult होता है समाला. और उनके मन में यही आया था कि अगर God का thousand head है, तो उनको इस धर्टी पे क्या कैसे वो अपना runny nose समाल पाते होगी. Is this funny? The goddess was furious, she raised her all thousand heads and looked down hotly. वो बहुत ज़्यादा गुसा गई थी और उन्होंने एक strap दे दिया, curse जे कर दिया रामन को, कि तुम, you will earn your living as a jester, a vicar takavi, that is occupation I give you. रामन, however, was not upset, oh that's great, he said, that is an interesting occupation. Whichever way you say it, I, it's a palindrome, vicar takavi. तो इसका मालों बहीं होता है देखो, आपनों भी देख सकते हो, कि विकर एक सेकेंड में आपको दिखाती हूँ. ये, vicar takavi जो है, आप इधर से भी आप left to right देखो, तो विकर takavi, और इधर से right to left देखो, तो ये, vicar takavi, दोनों ये सेम बढ़ा है, तो इस चीज़ को, जो आप एक word पर हो, जो left to right भी सेमी हो, और right to left भी सेमी हो, प्रोनाउंस करने में उसको पहले न्ड्रोम कहते हैं. तो, it reads the same left to right, and right to left, as I told you, तो, the goddess was amazed, at Raman's admit, that made him, she, a joke, even in a curse, उन्हो ने एकशाद दे दिया कि, अब तुम जेस्टर ही बनोगे, और इसे, पर उन्होने वह बहुत, रमन बहुत खुश था कि हां यह बहुत इंट्रेस्टिंग है as he was so beautiful and वो बहुत इस फ्रैंक तो obviously करते ही थे उनको यह occupation बहुत पसंद आया और उन्हों ने गवार्ड ने कहा कि तुम the king के king के king में king के सामने तुम जाकर अपना नाम तुम करोगे और वो बहुत और वो बहुत एक्साइट भी थे रामन and रामन वें तुम बहुत बहुत जेस्टर तो king krishnavaraya of Vijayanagar and became very famous as Tenari Rama for his jokes and witty answers तो महा के तु Vijayanagar के उस्टेम यह king थे krishnadevaraya so he was so so happy that he has got that occupation so this story was by written by Umaraman thank you